गाँव में pasta बनाने का स्टाइल। सबसे पहले आप कढ़ाई लीजिए और उसमें पानी लीजिए। पानी को उबलने दीजिए। पानी उबल जाए तो उसमें आप pasta डाल दीजिए। उसमें pasta डाल दीजिए। जितना आपको pasta चाहिए पानी उसी क्वांटिटी से लेना है, ज़्यादा पानी नहीं डालना है। उसमें थोड़ा हल्दी डाल दीजिए और मिक्स करके उसको ढक दीजिए और उबलने दीजिए। उसको बीच बीच में आप हिलाते हुए चेक करते रहिएगा ताकि नीचे लगे नहीं, और उसको उबलने दीजिए। अच्छे से उबाल लेना है उसको और बीच बीच में आपको चेक करते भी रहना है। pasta उबल जाए तो आप उसको कढ़ाई से अच्छे से निकाल लीजिए। pasta को निकाल लीजिए अच्छे से। फिर कढ़ाई गैस पर रखिए और उसमें तेल डाल दीजिए। अगर आप चूल्हे पर बना रहे हैं तो ध्यान से, क्योंकि चूल्हे का तेज़ जो है फ्लेम बहुत तेज़ होता है, तो आप उस हिसाब से ध्यान से बनाइएगा। आप उसमें तेल डालिए और उसके बाद उसमें आप हरी मिर्ची, अदरक, प्याज, आपके पास जो मसाला है आप उसमें डालिए और उसको अच्छे से भून लीजिए। सबको अच्छे से भूनने के बाद उसको ब्राउन, प्याज को ब्राउन होने तक भून लेना है आपको, नहीं तो आपको कच्चा लगेगा। इसलिए अच्छे से उसको भून लीजिए। उसके बाद उसमें pasta डाल दीजिए। pasta डालने के बाद उसको अच्छे से आप मिक्स कीजिए, नमक डाल दीजिएगा। और अगर आपके पास pasta मसाला है तो वो डाल दीजिए, नहीं तो आप नॉर्मल धनिया मिर्ची पाउडर भी डाल सकते हैं। pasta मसाला डाल करके अच्छे से मिक्स कर दीजिए और आपका pasta देखिए इतना इजी बन के तैयार हो गया। तो आप भी गांव में इस तरह pasta ज़रूर ट्राई कीजिएगा। शहर में तो लोग माइक्रोवेव, ओवन इन सब चीज़ों में बनाते हैं, गांव में इसी तरह।